हलो एप्रिवान आज के क्लास में हम लोग क्लास 12 एकॉनमेक्स पेपर में चाप्टर वन या यूनिट वन की शुरुवात करेंगे आज हम लोग इंट्रोडक्शन डिस्कास करेंगे एकॉनमेक्स का हम माइक्रो एकॉनमेक्स को डिस्कास करेंगे माइक्रो एकॉनमेक्स जो की हमारे क्लास 12 क्लास 12 एकॉनमेक्स का जो सिलेबस है वो दो पार्ट्स में डिवाइड़ है सबसे पहले है पार्ट ए जिसमें हम लोगों को माइक्रो एकॉनमेक्स पढ़ना है पार्ट ए में हम लोगों को माइक्रो एकॉनमेक्स डिस्कास करना है जिसमें हम लोग एकॉनमिक थियोरीज को या एकॉनमिक प्रॉब्लम्स को वो सारी theories and problems जो हम economics के अंदर discuss करते हैं उसको हमको micro level पे discuss करना है और part A में total 4 units हैं जिन में से पहला unit जिसका नाम है introduction introduction में हम लोगों को micro economics के साथ साथ economics का basic introduction लेना है सीखना है कि economics का मतलब क्या है economics के definitions क्या-क्या होते हैं या हो सकते हैं और economics में आने बाते जितने भी basic terms हैं उनको हमको discuss करना है तो इतनी बाते हम लोग इस unit में करेंगे और आज से हम लोग इस unit को start करने वाले हैं सबसे पहले unit 1 introduction में हम लोग discuss करेंगे economics के मतलब की बारे में introduction में सबसे पहले हमको economics का introduction लेना होगा कि यह है क्या इस term का मतलब क्या है तो देखिए economics को हम कैसे define कर सकते हैं तो बहुत ही simple तरीका है थोड़ा हम लोगों ने 11th में भी पढ़ा है basic introduction तो हम 11 से सीख कर आते ही हैं तो economics को जब हम define करते हैं तो इसको define करते हुए हम कह सकते हैं कि economics is a subject in which we study economics subject है जिसमें हम पढ़ते हैं अब सवाल है कि क्या पढ़ते हैं तो यहां पर हम पढ़ते हैं about the economic problems economic problems के बारे में हम जहां कहीं पर भी study करते हैं उस subject को हम economics कहते हैं अब इसको simply बिल्कुल एक लाइन में इस तरह से दिफाइन करते हैं कह सकते हैं economics is a subject in which we study about the economic problems now the question arises what are the economic problems economic problem होती क्या है economics क्या है यह तो पता चल गया कि भही जहां पर हम economic problems के बारे में discuss करते हैं पढ़ते हैं उसे ही economics कहते हैं now what are the economic problems अगर हम आर्थिक समस्याओं की बात कर रहे हैं तो हम इससे क्या समझते हैं तो economic problems में main आपके दो problem आते हैं सबसे पहला तो human wants are unlimited जो मनुष्य की इक्षाएं हैं वो unlimited हैं असीमित हैं हमारी जो इक्षाएं होती हैं वो असीमित होती हैं और इन इक्षाओं को पूरा करने के लिए जो संसाधन की जरूरत पड़ती है वो resources हमारे कैसे हैं तो वो resources limited हैं human wants unlimited है और resources जो हैं वो limited हैं सीमित हैं जिन साधनों से हम अपनी इक्षाओं को पूरा कर सकते हैं वो साधन हमारे पास असीमित नहीं है बलकि उनकी मात्रा जो है वो सीमित है तो जब भी हम किसी भी particular चीज को demand करते हैं उसकी मांग करते हैं और उसकी तुल्ना में मतलब मांग की तुल्ना में अगर उस वस्तु की जो पूर्ती है जो supply है वो कम हो सीमित हो तो उस स्थिती में एक समस्या उत्पन होती है जिसे हम scarcity कहते हैं कमी कहते हैं अच्छा problem सर्फ यही नहीं है कि human wants unlimited है और resources limited है बलकि एक और यहां पर problem है जो हम लोग consider जरूर करेंगे कि यह जो resources सीमित है सीमित होने के साथ-साथ इन साधनों के alternative uses भी है कहने का मतलब है कि जो भी साधन है माल लीजे कि आप resource में पैसा consider कीजे हमारे case में resources की बात करेंगे जिससे हम अपनी wants को पूरा कर सकते हैं तो consider करते हैं money पैसा है जिससे हम अपनी एक्षाओं को पूरा कर सकते हैं यह पैसा जो है यह कह रहे हैं uses बोलने का मतलब हुआ कि हम पैसों से एक के अलावा अलग अलग तरह के goods and services को purchase कर सकते हैं आपके पास 100 रुपे हैं आपके पास 100 रुपे हैं और इस point of time में आपको बहुत सारी चीजों की जरूरत है जरूरत नहीं है इक्षा रखते हैं यहाँ पर हम wants की बात कर रहा है आपको pen भी खरीदना है आपको copy भी खरीदनी है आप book भी खरीदना चाहते हैं आपको अच्छा सा खाना भी खाना है और घूमने भी जाना है और आपको कपडों की जरूरत है तो at a time हमने देखा कि आपके इक्षाएं बहुत जादा है आपके bonds बहुत जादा है अब उन इक्षाओं में अगर हम देखें तो आपके पास पैसे जो है उन इक्षाओं को जिससे आप पूरा कर सकते हैं वह पैसे आपके पास सिर्फ 100 रुपए है सीमित पैसा है लेकिन इक्षा जो है वो और सीमित है अनलिमिटेड है अब इस केस में एक तो ये सिच्वेशन है दूसरा कि जो पैसा है आप उसके और भी इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे आप उस सो रुपए से पैन भी खरीद सकते हैं अगर आपने पैन नहीं लिया तो आप कॉपी ले सकते है अगर आपने कॉपी नहीं खरीदा तो आप उसी पैसे से किताब ले सकते हैं तो इसको बोलेंगे हम लोग क्या alternative uses की जो साधन होते हैं उनके वैकल्पिक इस्तिमाल भी उनको हम कर सकते हैं अलग-अलग चीजों पर हम उस साधनों को यूज करके हम उन वस्तूओं को problems की कि भई जब एक्छाएं असीमित हैं और रिसोर्से सीमित हैं और रिसोर्से के alternative uses भी हैं तब समस्या आती है तब जो problem arise हो जाता है उस problem को हम economic problem कहते हैं क्या problem arise हो जाता है तो इससे arise होती है scarcity जैसा कि मैंने अभी अभी बोला था कि जब आप किसी चीज की मांग करते हैं और उसकी तुल्ला में उसका supply कम है तो समस्या उत्पन होती है scarcity की कमी की और जब scarcity होता है तब हर एक वेक्ति को करना पड़ता है choice तो ये जो choice है चुनाओ कि हम अपनी कौन सी इक्छा क को पहले पूरा करें किसको बाद में करें जैसा कि मैंने example दिया कि आपके पास 100 रुपे हैं और आपको उस 100 रुपे से आपकी इक्छाएं 100 रुपे की तुल्ला में जादा हैं और आप उन सारी इक्छाओं को उस 100 रुपे से पूरा नहीं कर सकते तो फिर आपके पास कमी है पैसो की scarcity है आपके पास पैसो की और उसकी वज़़ से अब आपको चुनाओ करना होगा अब आपको choice करना पड़ेगा choice क्या का करना पड़ेगा तो हमें चुनना होगा कि पहले हम अपनी कौन सी एक्षा को पूरा करे और फिर बाद में हम किसको पूरा करे अच्छा सिर्फ यही समस्या नहीं है choice का परपस यह जब भी हम सेलेक्षण करते हैं च고 करते हैं तो चोईस करने का परपस यह होता है कि हम अब हमें मतलब हम इन्डिवीजुल के केस में बात कर रहे हैं तो कर रहे हम अगर consumer कर रहा है तो ऐसा जिसमें उसका satisfaction maximum हो अगर हम producer के case में यह सारी बातें discuss कर रहे है producer who who produce goods and services तो अगर हम उनके case में बात कर रहा है तो उनके पास भी unlimited wants है और resources limited है और alternative uses है जिसकी वज़ा से scarcity है और उनको भी करना पड़ता है choice तो जब हम producer की बात करेंगे तो producer का ये aim होता है कि हम इस तरह के goods and services को चुने जिससे हमारा जो profit है वो maximum हो सके तो producer ने अगर aim किया है producer का economic problem है scarcity से related तो वो चुनते हैं to achieve the aim of maximum profit और यहीं पर अगर हम society की बात कर दे ये तो हमने consumer की बात कर दी producer की बात कर दी अगर consumer की बात करें वो भोकता जो goods and services को consume करते हैं अपने जरूरतों को पूरा करने के लिए तो वो चुनाओ कर रहे हैं तो उनका aim होगा maximum satisfaction वहीं पर अगर हम producer की बात कर दें जो goods and services को produce करते हैं तो उनका aim होगा maximum profit और वहीं पर अगर हम society की बात करें समाज की बात करें कि समाज के पास भी वही समस्या है देखें कैसे तो हर एक individual का economic problem है मेरा economic problem है मेरे पास पैसे कम हैं कम हैं सीमित हैं और उन पैसों की अपेक्षा मेरे पास जो मांग हैं मेरी जो इक्षाएं हैं वो अनंत हैं यही same problem आपकी है मेरी आपकी जितने लोग हैं individuals हैं सबकी सबको मिला देंगे तो यह society की problem बन जाती है तो एक society क्या चाहती है कि अगर उसके पास असीमित हैं wants और सीमित हैं resources साधन और उनके alternative uses हैं तो society चाहती है कि इस scarcity की स्थिती में हम इस तरह से choice करें इस तरह से selection करें कि society को maximum welfare मिल सके समाज का अधिक्तम कल्यान हो सके तो society जब choice करेगी तो उसका aim रखेगी maximum welfare तो जितने भी अलग-अलग factors होंगे उनको वो जब scarcity की स्थिती में choice make करते हैं choices करते हैं तो उनके choice करने का purpose अलग-अलग हो जाता है consumer करेंगे तो वो maximum satisfaction चाहेंगे producer करेंगे तो वो कुछ इस तरह से choice करेंगे कि उनको maximum profit मिल जाए और अगर एक society करती है choice in situation of scarcity तो वो चाहेगी कि उसे क्या मिले maximum welfare मिल जाए and this is what the economics about economics इसी के बारे में है economics को हम लोगों ने simple एक line में देखा इसके meaning को हमने समझने की कोशिश करी और काफी हब तक हमने समझ में आया कि economics का मतलब हो गया एक ऐसा subject जिसमें हम पढ़ते हैं about the economic problems economic problems जो की arise होती है अगर सवाल है कि ये economic problems उत्पन क्यों होती है तो economic problems जो की related होती है scarcity से and choice से इसके arise होने का कारण है कि human wants unlimited है और resources limited है resources के alternative uses है और इसकी वज़़ से कमी आती है scarcity की स्थिती उत्पन होती है जहाँ पे choice करना पड़ता है और अगर एक consumer choices करते है तो वो maximum satisfaction प्राप्त करने की कोशिश करते है अगर producer choice करेंगे तो वो maximum profit प्राप्त करने की कोशिश करेंगे और अगर एक society choice करती है तो वो maximum welfare को समाज के कल्यान को बढ़ाने की कोशिश करती है and this is the meaning of economics अब इसके meaning को हम समच चुके हैं आप इसको define अपने language में इन साले terms को include करते हैं आप कह सकते हैं कि economics is the study of economic issues और economic problems arising out economic problems arising out of the fact that resources are limited resources are scarce अब कोई भी word use कर सकते हैं कि resources की कमी है resources are scarce in relation to our wants हमारे wants की तुल्ना में resources क्या है तो कम है and they have resources have alternative uses too so that alternative uses so it focuses what focuses economics जो है वो focus करता है it focuses on the management it focuses on the management of scarce resources in such a manner that a consumer gets maximum satisfaction a producer gets maximum profit or a society gets maximum welfare this is the meaning of economics अब हम लोग economics की meaning को जान चुके है now अगला जो topic होगा उसमें हम बात करेंगे definitions of economics के बारे में economics की परिभाशा क्या है यह तो meaning है जो अभी अभी हमने देखा अगर हम definitions of economics की बात करें तो देखिए economics का एक कोई भी एक निश्यत एक particular definition नहीं है क्योंकि economics को अलग-अलग economist के द्वारा अलग-अलग तरीकों से define किया गया है तो जितनी भी परिभाशा है economics की अर्शास्त्र की दी गई है उन सब को mainly हम four categories में categorize करते हैं और फिर discuss करते हैं अर्शास्त्र की जितनी भी परिभाशा दी गई है उनको हम चार भागों में बाटते हैं और उनको हम समझते हैं सबसे पहले हम थोड़ा economics के definition की तरफ ध्यान देंगे तो जब हम economics की बारे में बात करेंगे इसके definition की बारे में बात करेंगे तो हम सबसे पहला नाम लेंगे Adam Smith का क्यूं हमने इनका नाम सबसे पहले लिया तो Adam Smith economist थे और इन्होंने first time मतलब पहली बार economics को define किया था Adam Smith वो वक्ती है जिन्होंने पहली बार economics को define किया first time जो जिन्होंने भी economics को define किया है उनका नाम है Adam Smith अब ये वो वक्ती है जिन्होंने पहली बार अर्सास्तर पे ध्यान दिया और इसको define करते वे बताया कि economics जो है अगर हम definition की बात कर रहे हैं कि उन्होंने क्या बोला अर्षास्त्र को कैसे डिफाइन किया तो उन्होंने जो definition दिया वो था कि economics is a science of wealth उन्होंने बोला कि अर्षास्त्र जो है वो धन का विज्ञान है सबसे पहले economists को define करने वाले जो अर्षास्त्री थे उनका नाम था Adam Smith इन्होंने पहली बार economics की परिभाशा दी definition दिया और definition जो इन्होंने दिया वो था कि economics is a science of wealth और इस definition को उन्होंने अपनी एक book में publish किया सबसे पहले उन्होंने अर्षास्त्र को परिभाशित किया और कहां किया तो अपनी एक किताब में किया उनके book का नाम था किया विए ऑन एक नाम्होंने nature and causes of wealth of nation उनकी किताब की जो नाम था वो था an inquiry into the nature and causes of wealth of nation ये book उनकी publish हुई थी प्रकाशित हुई थी ये किताब उनकी year 1776 में और इस किताब में उन्होंने पहली बार economics को define करते वे कहा कि economics जो है वो धन का विज्ञान है और सास्त्र में हम धन की बाते करते हैं यहाँ पर हम बात करते हैं कि धन क्या है मनुष्य जो है वो धन कैसे प्राप्त कर सकता है मतलब wealth को कैसे कमाया जाता है wealth को कैसे खर्च किया जाता है तो उन्होंने economics को completely based कर दिया based कर दिया wealth पर और इस तरह से उन्होंने पहली बार ये definition economics का दिया तो क्योंकि first time किसी ने economics को define किया था पहली बार इससे पहले किसी ने भी economics को as a main subject के तौर पर या इसकी परिभाशा को इस तरह से परिभाशित नहीं किया था और यही वज़ा है कि क्योंकि Adam Smith ने पहली बार ये काम किया तो Adam Smith को father of economics के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि पहली बार इन्होंने economics को define किया था तो Adam Smith is also known as father of economics तो जब भी father of economics की बात आती है तो Adam Smith का नाम लिया जाता है ये कुछ बाते हैं जो आपको इसके definition की शुरुवात में समझनी है कि Adam Smith थे जिन्होंने पहली बार define किया इनको father of economics के नाम से जाना जाता है क्योंकि इन्होंने पहली बार ये काम किया और इन्होंने economics को धन का विज्ञान बताया और ये definition उन्होंने अपनी किताब में दी और जिनके किताब का नाम था एक चीज़ और यहां पर आप जान लें बुक का नाम थोड़ा बड़ा लग रहा है याद अगर आप रखना चाहेंगे तो इसको आप बहुत ही short में याद रखेंगे as a wealth of nation short में भी आप इनके किताब का नाम याद रख सकते हैं wealth of nation और इस किताब में ये वही किताब है यही नाम है इसको बस short कर दिया गया है ताकि आप बच्चों को तकलीफ ना हो इतना बड़ा नाम याद रखने में ठीक है तो यह हो गया economics का definition और उनके शुरुवात के बारे में अब जैसा कि मैंने बताया कि अब शुरुवात में Adam Smith आया और उन्होंने economics को define किया तो हुआ क्या कि और भी कई तरह की असास्त्री फिर आये अलग-अलग उन्होंने बोला कि नहीं economics में हम सिर्फ धन की बाते नहीं करते बल्कि इसमें हम और दूसरी बाते करते हैं जैसे कि कई economists आये जिन्होंने बोला कि economics के अंदर हम तो बाते करते हैं about human welfare मानव कल्यान की बाते करते हैं तो एक definition उसको consider किया गया कि economics में हम बात कर रहे हैं कि एक मानव का कल्यान कैसे किया जा सकता है कैसे बढ़ाया जा सकता है किन-किन चीजों पर depend करता है और उसके बाद ये दूसरा definition दूसरी category का definition आप कह सकते हूं और फिर नए economist आये उन्होंने बोला नहीं economics नहीं धन का विज्ञान है और नहीं मानव कल्यान का विज्ञान है बलकि अरसास्त्र तो कमी के बारे में बताता है scarcity की study करना सिखाता है और scarcity में एक व्यक्ति कैसे choices करते हैं ये तो उसके बारे में बताता है तो उस definition को भी फिर कई economist आये और उन्होंने follow किया अब कुछ समय और भी था और नए अरसास्त्रियों की team कह सकते हो आ गई तो जरसे जरसे नए नए लोग आते गए उन्होंने economics को अपने अपने तरीके से study किया और अपना अपना definition उन्होंने दिया और फिर आये एक economist जिनका नाम था Paul Samuelson और उन्होंने बोला कि economics में हम नहीं सिर्फ धन की बाते करते हैं नहीं सिर्फ मानो कल्यान की बाते करते हैं और नहीं हम सिर्फ scarcity और choices की बाते करते हैं बलकि economics में तो हम इन सब की बाते करते हुए देश का विकास कैसे करना है society को grow कैसे करना है इसकी बाते करते हैं और ये चौथा definition economics का लिया गया और इस definition को as compared to all three definition ज़ादा appropriate माना गया क्योंकि इस growth oriented definition में economics के सारे terms को सारे पहलूओं को हर एक aspects को include किया गया था उसमें धन की भी बाते थी उसमें मानो कल्यान की भी बाते थी उसमें scarcity and choices की भी बात थी और इन सब के साथ growth कैसे होता है इसकी भी चर्चा की गई थी और इस तरह से economics के चार definitions लिये जाते हैं और जिसमें से पहला जो definition है जैसा कि मैंने अब यह भी बताया wealth oriented definition दिया गया धन आधारित परिभाशा अर्शास्त्र की दी गई और इस तरह के definition को wealth oriented definition देने में मुख्य रूप से नाम लिया जाता है Adam Smith का Adam Smith थे जिन्होंने सबसे पहले economics को define किया था और उन्होंने definition दिया था economics का on the basis of wealth सिर्फ Adam Smith नहीं थे फिर बाद में और भी economist आए और उन्होंने economics के definition को wealth oriented बताते हुए Adam Smith को follow किया जिसमें और भी economist का नाम लिया जाता है जैसे की walker हो गए आपके senior हो गए इस तरह के economist आपके आए but mainly हम किन का नाम लेते हैं तो Adam Smith का आपको याद रखना है तो आप किन का नाम याद रखोगे तो Adam Smith का नाम आप याद रखोगे आपका काम हो जाएगा यह मैंने आपको बताने के लिए बताया है और भी नाम आप ले सकते हो senior, mill यह सब आपके economist के नाम है तो मुख्य रूप से हमने जिन का नाम याद रखना है वो है Adam Smith ठीक है पहला definition economics as a science of wealth फिर बारी आई दूसरे definition की जिसमें human human के जगा पर अगर हम सारे लोगों को बिला दे तो society तो human welfare और येंटेड डेफिनेशन भी दिया गया और welfare और येंटेड डेफिनेशन देने में मुख्य रूप से जिनका योगदान है या जिन्होंने पहली बार economics को define किया as a human welfare science of human welfare उसमें mainly नाम लिया जाता है प्रोफेसर अलफ्रेड मार्शल का प्रोफेसर अलफ्रेड मार्शल जो थे इन्होंने सबसे पहले economics को define किया as a human welfare उन्होंने बुला कि अर्शास्त्र में हम मानव कल्यान की बाते करते हैं और ना किधन की बाते करते हैं फिर बाद में और भी economist आये जिन्होंने इनको follow भी किया और कहां कि हाँ economics जो है वो वाकई में human welfare की बाते करता है जिसमें हम Pigu का नाम ले सकते हैं Stigler जो है उनका नाम लेते हैं Canon का नाम लेते हैं इस तरह से और भी economist आते गए और उन्होंने Adam Smith के definition को support करते हुए उसको welfare oriented definition बताया mainly हमने human welfare oriented definition में किनका नाम याद रखना है तो Alfred Marshall का नाम हम याद रखेंगे उसके बाद बारी आगई तीसरे definition की जो की थी scarcity oriented definition फिर परिभाशा आई economics की कि अर्शास्त्र में हम धन की बात नहीं करते अर्शास्त्र में हम मानव कल्यान की बाते भी नहीं करते बलकि अर्शास्त्र तो हमें बताता है कि किस तरह से कमी की स्थिती में choice किया जाता है कमी क्यब उत्पन होती है choices कब करने पड़ते है scarcity oriented definition in relation to choices in relation to unlimited wants इन सब पे based करते हुए economics का definition दिया गया और इस definition को देने में मुख्य रूप से नाम लिया जाता है L. Robbins का जिनका पूरा नाम है Lionel Robbins का सिर्फ यही नहीं फिर Lionel Robbins के द्वारा दिये गया definition को भी और भी कई तरह के अर्षास्त्रियों के द्वारा follow किया गया इसको भी बढ़ावा दिया गया और उसमें भी नाम लेते हैं हम लोग जैसे की Wix Teed थे हमारे यह एक economist थे और भी कई तरह की economist थे जिन्होंने बोला कि हाँ economics में हम लोग scarcity की बाते करते हैं economics में हम लोग scarcity की चर्चा करते हैं वहाँ पे हम choices की बाते करते हैं वहाँ पे हम धन की बाते नहीं करते मानव कल्यान की बाते नहीं करते और scarcity oriented definition में हम mainly जिनका नाम याद रखेंगे वो है L. Robbins Lionel Robbins का नाम हम याद रखेंगे और फिर बारी आई चौथे category के definition की जो की दी गई थी on the basis of growth that is called growth-oriented definition growth-oriented definition जो है यह आपका दिया गया था प्रोफेसर पॉल Samuelson की द्वारा जिनको शॉर्ट में P. Samuelson के नाम से भी जानते हैं इन्होंने economics को define करते वे बोला कि economics जो है वो growth की बाते बताता है वो बताता है कि किस तरह से economics में हम धन को कमाना सीखते हैं धन को खर्च करना सीखते हैं human welfare को बढ़ाना सीखते हैं साथी साथ हम वहाँ पर scarcity की बाते करते हैं और वहाँ पर इन सब के साथ हम कैसे समाज का और देश का growth हो इन सब की चर्चा करते हैं growth oriented definition और ये definition Paul Samuelson के द्वारा दिया गया और इसमें इस तरह के definition में मुख्य रूप से Paul Samuelson का योगदान माना जाता है और आपको इनका नाम याद रखना है तो ये चार अलग-अलग category के definitions थे economics के और हमें इन चारो category के definitions को जानना है depend करता है ये हमारे objective type question के लिए है कि आपको economist के नाम जानने है with their definition के किस तरह का definition उन्होंने दिया है अक सर्थ पूछे जाते है हमारे objective type questions में और यहां पे हमारा जो definition of economics है ये भी complete होता है अब आज के class में हम लोगोंने क्या-क्या discuss किया तो आज हम लोगोंने meaning of economics को detail में discuss किया है साथ ही साथ हमने definition of economics पढ़ा father of economics की बाते हम लोगोंने करी Adam Smith से related कुछ facts हमने discuss किये और अब हम लोग next class में इस topic के next topic के बाद की topic को discuss करेंगे Thank you के बाहिश पर्लाज हूए को कि बाहिए को नहीं लोगों कि ए्रोगी कि की का मैं नही जे मैं और उसम थाज़ सता कि कि आद सांक कि अदूदाती हुम आद झाल झाल